Hello and welcome to home kids and more. आज इस वीडियो के थ्रू मैं आपसे गुजिया और गुड़ पारे की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। लास्ट व्लॉग में मैंने खोया बनाने की रेसिपी शेयर की थी और ये व्लॉग उसी वीडियो का कंटिन्यूएशन है। तो मैं सबसे पहले गुजिया की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इसके लिए मैंने हाफ़ कप से दो बार नापते हुए आ, सूजी ले लिया है, कोर्स सूजी लिया है मैंने। और इसके बाद में मैंने एक कढ़ाई में दो टेबलस्पून जो है घी ऐड कर दिया है और घी पिघलने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे सूजी और इसको हल्का भूरा होने तक हम भून लेंगे। और सूजी को भूनते समय एक चीज़ का ध्यान रखें कि आप इसको लो टू मीडियम फ्लेम पर ही भूनें, अदरवाइज़ आप हाई फ्लेम पर भूनेंगे तो ये एकदम से भूरा हो जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो कम से कम 10 मिनट भूनने के बाद सूजी का कलर कुछ इस तरह से आया है। अब सूजी को हम ठंडा होने देंगे और थोड़े से ड्राई फ्रूट्स की प्रिपरेशन कर लेते हैं। इस तो ड्राई फ्रूट्स में मैंने यहाँ पे बादाम, काजू और थोड़े से पिस्ते लिए हैं और साथ ही आप नारियल का बुरादा देखेंगे और इनको मैंने अच्छे से चॉप कर लिया है। और हाफ़ कप के लगभग मैंने यहाँ पे चीनी ली है। आप चीनी की क्वांटिटी कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। और इसके बाद मैं यहाँ पे हरी इलायची लूँगी और इसको कूट कर इनके छिलके सीड्स से अलग कर लूँगी। नेक्स्ट हम बढ़ते हैं अपने डो की प्रिपरेशन की तरफ। तो यहाँ पे मैंने एक कप से दो बार नापते हुए दो कप के लगभग मैदा ले लिया है और इसमें मैंने घी ऐड कर दिया है। घी ऐड करके हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसका मोयन तैयार है। अब हम थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते हुए इसका डो प्रिपेयर कर लेंगे। आटा लगाते समय मैंने यहाँ पे ठंडा पानी लिया है। आप भी कोशिश करें कि आप ठंडा पानी लें, आपकी जो गुजिया है वो कुरकुरी बनेगी। और बस मैंने इस यहाँ पे सेमी सॉफ्ट डो प्रिपेयर कर लिया है और इस पे भी थोड़ा सा घी मैंने अप्लाई कर दिया और फिर एक गीले किचन टॉवल से मैं इसको ढक करके रेस्ट होने दूंगी कम से कम एक घंटे के लिए। और फिर अब हम चलते हैं अपनी स्टफिंग प्रिपेयर करने। तो स्टफिंग के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने सूजी को ठंडा कर लिया है। सूजी को मैंने बाउल में ट्रांसफ़र कर दिया और उसके बाद मैंने ऐड कर दिया है खोया। इसको हाथों की सहायता से ही मैंने ऐसे क्रम्बल कर लिया है और ये अच्छे से सूजी में मिक्स हो चुके हैं। थोड़े बहुत जो लम्स रह गए हैं उनको ड्राई फ्रूट्स के साथ मैं रब कर दूंगी तो वो भी सही हो जाएंगे। और यहाँ पे मैंने ड्राई फ्रूट्स ऐड कर लिए हैं और ये इलायची जो है मैंने इनके दानों को और बारीक कूट के तब मिक्स कर लिया है इसमें। और बस हमारा ये स्टफिंग तैयार है। तो चीनी अभी मैंने ऐड नहीं किया है, मैं थोड़े से शुगर फ्री बनाऊंगी तो मैंने साइड रख लिए हैं थोड़ा सा इसमें से। और जो शुगर फ्री मैं बनाऊंगी उसमें मैं ऐड करूंगी शुगर फ्री पैकेट्स। तो और ये बिग बैच जो देख रहे हैं इसमें मैंने नॉर्मल ग्रैन्युलेटेड शुगर ऐड कर दिया है, इनको साइड रख दिया है। और ये देखें आप, मैं इसमें शुगर फ्री पैकेट्स ऐड कर रही हूँ। This is just for whoever is extra careful to their diet. और बस मैंने इनको 10 पैकेट्स ऐड किया है और इस बैच से मैंने कम से कम 21 गुजियाँ बनाई थी इनसे। स्टफिंग रेडी है और डो को रेस्ट करते हुए भी एक घंटा हो गया है। अब बारी आती है गुजिया बनाने की। तो यहाँ पे मैंने डो में से थोड़ा सा एक राउंडल बना लिया और उसकी मैं बड़ी सी रोटी काइंड ऑफ बना लूँगी और इससे मैं गोल गोल शेप दूंगी एक छोटे से वेफर रोल के ढक्कन की हेल्प से। ढक्कन को मैंने डस्ट कर लिया है आटे से। एक्चुअली ये मुझे बहुत लंबा प्रोसेस लगा। इससे जो इसका लेफ़्ट ओवर कतरन बच जाता है ना, तो उसको फोल्ड करने में थोड़ी सी दिक्कत आती है क्योंकि डो में इतना लचीलापन नहीं रह जाता। और एक बात मैं ऐड करना चाहूँगी यहाँ पे कि मैंने जो डो प्रिपेयर किया है जितने मेजरमेंट से, उसकी डबल क्वांटिटी करनी होगी इतने स्टफिंग के लिए जितनी मैंने स्टफिंग बनाई है। तो दोबारा से मैंने सेम मेजरमेंट से जो है डो प्रिपेयर कर लिया था। और अब देखिए मैंने यहाँ पे इनको कट कर लिया है और अच्छे से मैं इनको एक साइड पानी लगाकर इस तरह से दबा के सील कर दूँगी और पिंच करते हुए पिंच एंड फोल्ड के मेथड से इनका शेप बना लूँगी। ये तो एक मेथड है इन गुजियों को शेप करने का। दूसरा मेथड मैं भी मैं आपको बता देती हूँ। दूसरे मेथड से बेसिकली जो पहली बार बना रहे हैं उनके लिए बहुत आसानी होगी। तो इस तरह से आप स्टफिंग को स्टफ़ करके रोल कर देंगे और फिर फोक की हेल्प से इस ऐसे इम्प्रेशन दे देंगे दबाते हुए, तो ये एक बढ़िया सी डिज़ाइन बन जाएगी। तो ये शुगर फ्री से इतने बने हैं गुजिया। और इसके बाद मैं यहाँ पे सारी बना के इकट्ठा करती जा रही हूँ और इसको एक पेपर टाल, गीले पेपर टाल से ढक दिया है मैंने। और ये जो आप डो देख रहे हैं ये मैंने एक्स्ट्रा बना के रखे हैं। तो छोटे पोर्शंस में अगर आप डो गूंदेंगे तो बहुत आसानी होगी आपको गूंदने में भी।
अब
यहाँ पे मैंने तेल गरम कर लिया है और मीडियम फ्लेम पे मैं इसको एक एक गुजिया करके जितनी कढ़ाई में आ सकती है उतना ऐड कर दूँगी और ऐसे पलटते हुए मैं इनको पका लूँगी। इनको बनाने में I mean fry करने में मुझे कम से कम एट मिनट्स लगे हैं एक बैच को डीप फ्राई करने में। और फिर एट मिनट्स के बाद जब इसमें ऐसा हल्का गोल्डन कलर आ जाए तो हम इसे निकाल के साइड रख लेंगे। और ये हमारी गुजिया रेडी है। नेक्स्ट हम चलते हैं गुड़ पारे की रेसिपी की तरफ। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक कप मैदा ले लिया है और मैदे में हम ऐड करेंगे घी मोयन के लिए। इसको अच्छे से हम मैश करेंगे। यहाँ पे मैंने डेढ़ टेबल स्पून लगभग घी ऐड किया है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच के लगभग बेकिंग सोडा। जी हाँ, हम बेकिंग सोडा ऐड करेंगे इसमें और पानी ऐड करते हुए एक बहुत सख्त सा डो लगा लेंगे और बहुत ओवर नीड करने की ज़रूरत नहीं है आपको इसे। और एक वेट टॉवल से आप इसे ढक के कम से कम आधे घंटे के लिए रख देंगे रेस्ट होने के लिए। और फिर इसके बाद इस तरह से इसको फ्लैटन करते हुए आप इसको रोलिंग पिन की हेल्प से रोल कर लेंगे। और ये आप इसमें क्रैक्स देख रहे हैं ना, तो इसकी कोई दिक्कत की बात नहीं है। और इस तरह से जैसे हम स्क्वायर पराठा बनाते हैं, मैंने इनको फोल्ड कर लिया है वन अपॉन अनदर। और बस प्रेशर देते हुए हम इसको बेल लेंगे और बेल कर हाफ सेंटीमीटर तक इसको मोटा रखेंगे और फिर हम इसको कट कर लेंगे डिज़ायर्ड पीसेस में। मैंने तो यहाँ पे रेक्टेंगल पीसेस रखे हैं, आप चाहें तो इनके स्क्वायर पीसेस भी रख सकते हैं। और बस मैंने एक तरफ ऑयल रख दिया है गर्म होने के लिए और इसके बाद यहाँ पे मैं इसके गुड़ की प्रिपरेशन कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने लगभग एक कप के बराबर गुड़ लिया है और इसमें तीन से चार चम्मच पानी ऐड कर दिया है। और यहाँ पे तेल भी गर्म हो चुका मीनवाइल, तो मैं जितना आ सकता है कढ़ाई में एक साथ ऐड कर दूँगी। और मीनवाइल गुड़ भी रख दिया है मैंने मेल्ट होने के लिए। इसको हम धीरे-धीरे पकाते चलाते हुए पका लेंगे और आप देखेंगे गुड़ भी ऑलमोस्ट मेल, मेल्ट हो चुकी है। मैं यहाँ इस वीडियो में गुड़ में सोडा ऐड करने का क्लिप भूल गई हूँ, वो वो क्लिक नहीं हो पाया था, मैंने विदाउट कैमरा ही सोडा ऐड कर दिया था। तो आप ज़रूर ऐड करिएगा इसमें एक पिंच। और यहाँ पे मैंने सौंफ ऐड कर दिया है गुड़ में। और मैं आपको बता दूँ, सोडा डालने से इसका टेक्सचर वापस से गुड़ के फॉर्म में आ जाता है, तो ऐसे टाइट वाला टेक्सचर नहीं बनता जैसे हम चिक्की वगैरह खाते हैं, तो वो वाला टेक्सचर इसमें बिल्कुल भी नहीं आता है सोडा ऐड करने के बाद। तो सोडा तो मैंने ऐड किया है जब ये पाग रेडी हो गया ऑलमोस्ट उसके बाद।
तो पानी में डालते हुए आप इसको ज़रूर चेक करते रहें। और यहाँ पे मैंने हाफ अ टीस्पून से कम घी भी ऐड किया है, just to get a little bit of glaze. और ये आप देखें mathri में बहुत अच्छे से लेयर्स बने हैं और बहुत अच्छे अटेम्प्टिंग लग रहे हैं ये। तो बस इनका कलर चेंज होते ही हम इनको छान के अलग रख अपने बनाए हुए गुड़ के पाक में ऐड कर देंगे इमीडिएटली और फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करते समय आप अगर देखें कि गुड़ चिपक रहा है पैन में तो आप फिर से इसको फ्लेम पर रख दें और आ, हल्का सा गर्म करें और अपने आप सारी गुड़ इजीली कोट हो जाएगी। सो ओवरऑल ये थी मेरी Holi preparation and do try this for your family. Hope कि आपको ये मेरा व्लॉग पसंद आया होगा। If yes, then please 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 like, share and subscribe. Thank you so much for watching. Take care. Bye bye.